एक्सेलन्सीज, प्रदान मंत्री जेंफ मारा पे मेरे साथ इस समीट को को होस्ट कर रहे हैं, जहां पोर्ट मोरस भी में समीट की सभी एरिजमेंट के लिए मैं उनका और उनकी टीम का धनवाद करता हूँ, एक्सेलन्सीज, इस बार हमें लंबे समय के बाद मिलने का मोका मिला है, इस बीच, बिश्व, कोविड महमारी और अन्य कई कठीन चुनोतियों से गुजरा है, इन चुनोतियों का प्रभाव ग्लोबल साउथ के देशों पर सबसे अधित पड़ा है, क्लाइमिट चेंज, प्राकृतिक आपनाएं, बुख्मरी, गरीबी, स्वास्त से जुड़ी, बहुत सी चुनोतियां, पहले सही थी, अब नई समस्यां उत्मन हो रही हैं, फूर्ड, फियल, फर्टिलाइजर और फार्मा, इसकी सप्लाइ चेंज, उसमें भी बाताएं आ रही हैं, जिने हैं, हम अपना विश्वस निया मानते थे, पता चला कि जरूरत के समय, वो हमारे साथ नहीं खड़े थे, इस कठिनाई के समय, मैं पुराना वाग के सिद्ध हुआ, आप फ्रेंड इन नीड, इस फ्रेंड इन डीड, मुझे खुशी है कि भारत इस चनोती पूर्ण समय में, अपने पैसिफिक आइलेंड मित्रों से कंद से कंदा मिला कर खड़ा रहा, भारत में बनी वैक्सीन हो या जरूरत की दवाईया, गेहूं हो या चीनी, भारत अपनी ख्रमताओं के अनुरूप, सभी साथी देशों की मदद करता रहा, एक्सलेंसीज, जैसे मैंने पहले भी कहा है, मेरे लिए आप लार्ज ओसन कंट्रीज है, स्मॉल आइलेंड स्टेट्स नहीं, आपका यमास अगर ही भारत को आपके साथ जोडता है, भारत की विचारधारा में संपुन वीश्व को परिवार के तरह देखा गया है, बसु धैव कुटुम कम, इस मूल मंत्र हमारी प्रेणा है, इस साल चल रही हमारी जी ट्वेंटी प्रेसिदेंशी की थीम भी, बसु धैव कुटुम कम के उस सिध्धान के प्रकाश में, वन अर्थ, वन फैमिली, वन फ्यूचर, वो भी इसी विचारधारा पर आधारित है, इस वर जन्वरी में हमने, वाइस अब साउथ, ग्लोबल साउथ, वाइस अब ग्लोबल साउथ समीट का आयुजन किया, आपके प्रतिनिद्यों ने इसमें भाग लिया, अपने विचार साजा किये, और इसके लिए मैं आपका अभिनादन करता हूँ, भारत, ग्लोबल साउथ की चिंता हूँ, उनकी अपेक्षाओं और उनकी अकांख्षाओं को, G20 के जरिये विश्व के समक्ष पहुँचाना अपना दाईत्व मानता है। एक्सलेंसीज, पिछले दो दिनों में जी सेवन आउट्रेज समिट में भी मेरा यही प्रयत्न था। His Excellency Mark Brown, जो वहाँ पर Pacific Island Forum का प्रतिनिदी तो कर रहे थे, वे इसके साक्षी हैं। एक्सलेंसीज, क्लाइमेट चेंज के मुद्दे पर भारत ने महत्वकांक्षी लक्ष सामने रखे हैं। मुझे खुसी हैं कि हम इन पर तेजी से काम कर रहे हैं। पिछले साल, UN Secretary General के साथ मैंने Life, Mission Life, और जब मैं Life क्याता हूँ तब, Life का मेरा मतलब है, Lifestyle for Environment, लाँच किया। मैं चाहूंगा कि आप सभी भी इस मुमेंट से जुड़े। भारत ने International Solar Alliance और CDRI जैसे इनिशेटिव लिये हैं। मैं समझता हूँ कि Solar Alliance के साथ आप मैंसे ज़्यादातर देश जुड़े हैं। मेरा विश्वास है, CDRI के प्रोग्रेम्स को भी आप useful पाएंगे। मैं इस अवसर पर आप सभी को इनिशेटिव से जुड़ने के लिए भी आमंतरित करता हूँ। एक्सलेंसीज, फूड सिकूरिटी को प्रात्विक्ता देते हुए, हमने नूट्रेशन को और बातावन सवरक्षन को भी ध्यान में रखा है। वर्स 2023 को युएन ने अंतर राष्टिय मिलेट वर्स गोशित किया है। भारत ने इस सूपर फूर को स्री अन्न का दर्जा दिया है। इनकी खेती में कम पानी लगता है और उनमें नूट्रेशन भी अधीक है। मेरा विश्वास है कि मिलेट आपके देशों में भी सस्टेनेबल फूर्ड सिकुरिटी सूनिश्चित करने में बड़ा योगदान दे सकते हैं। एक्सलेंसीज भारत आपके प्रात्विक्ताओं का सम्मान करता है। आपका डेवलप्मेंट पार्टनर होने पर गर्व महसुस करता है। मान भी सहायता हो या फिर आपका विकास भारत को आप भरोसे मन पार्टनर के रूप में देख सकते हैं, विश्वास कर सकते हैं। पाउल का कन्वेंशन सेंटर, नावरु का वेस्ट मैनेजमेंट प्रोजेक्ट, फीजिके सैकलोन प्रभावित किसानों के लिए बीज, और किरिवास का सोलर लाइट प्रोजेक्ट, यह सभी इसी भावना पर आधारित है। हम बिना किसी संकोष के अपनी क्षमताएं और एक्स्पिरेंसिस आपके साथ साधा करने के लिए तयार है। डिजिटल टेकनोलोजी हो या स्पेस टेकनोलोजी, हेल्थ स्पिरिटी हो या फूड सिकुरिटी, क्लाइमेट चेंज हो या एनवार्मेंट प्रोटेक्शन हो। हम हर तरह आपके साथ है, एक्सलेंसिस, आपकी तरह हम मल्टी लेटरिलिजम में विश्वास रखते हैं, फ्री, ओपन और इंक्लूजिव इंडो पसिफिक का समर्थन करते हैं। सभी देशों की संप्रभूता और अखंडत्ता को सम्मान करते हैं। ग्लोबल साउथ की आवाज भी यूएन सुरक्षा परिशद में बुलंदी से उठनी चाहिए। इसके लिए आंतराष्ट्य संस्ताओं का सुधार हमारी साजा प्रात्विक्ता होनी चाहिए। हिरोशेमा में आस्टेलिया, आमेरिका और जपान के साथ क्वार्ड में मेरी विश्टार से बात हुई है। इस बातचित में इंडो प्रसिफिक शेत्र पर विशेश फोकस दिया जा रहा है। क्वार्ड की बैटरक में हमने पलाओ में रेडियो एक्सेस नेटवर्ड आरे एन लगाने पर निरने लिया है। हम प्लूरा लिटिकल फॉर्मेट में पैसिफिक आइलेंड देशों के साथ सभ भागेदारी बढ़ाएंगे। एक्सेलेंसीस मुझे खुशी है कि फीजी की यूनिवर्सिटी ओफ साउथ पैसिफिक उसमें सस्टेनेबल कोस्ट्रल एन ओसन डिशर्च इंस्टिटूट स्कोरी की स्थापना हुई है। यह इंस्टिटूट सस्टेनेबल डेवलप्मेंट में भारत के अनुभवों को पैसिफिक आइलेंड देशों के विजन से जोडता है। आरेंडी के साथ साथ यह क्लाइमेट चेंज की छुनोतियों का समाधान करने में भी उप्यूगी है। आज कोरी को चवदा देशों के नागरिकों के कल्यान, प्रगती और समृति के लिए समृति करने में मुझे खुशी है। उसी तरह मुझे खुशी है कि स्पेस टेक्नलोजी का राष्ट्रिया और मानुविये विकास में उप्योग के लिए वेब साइड का लॉंच हो रहा है। इसके जरिये आप इंडियन सेटलाइट्स नेट्वर्च से अपने देश का रिमोट सेंसिंग डाटा डाउनलोड कर सकेंगे, अपनी अपनी राष्ट्रिय विकास की योजनाओं में इसका उप्योग कर सकेंगे। एक्सलेंसी, अब मैं आप सभी के विचार जानने के लिए उत्सुक हूँ, एक बार फिर आज इस समिट में भाग लेने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।